तो दोस्तों पार्ट वन की वीडियो में हमने बात किया था कि किस तरह से Kishor Biyani जी भारत की इंडस्ट्री को समझ रहे थे और वो लोगों को देख देख के वो सीखते जा रहे थे कि Business कैसे किया जाता है और India में कंज्यूमर का क्या माइंडसेट होता है। तो आइए इस वीडियो में हम शुरू करते हैं कि जब पतलून की अपनी पहली स्टोर उन्होंने 1985 में शुरू किया, इसके बाद इनकी क्या जर्नी रही। तो जब शुरुआत इन्होंने किया तो शुरुआत में खाली रोज के दो तीन गारमेंट्स इनके बिका करते थे, क्योंकि रेडीमेड का कल्चर अब बस शुरू हो रहा था भारत में। Kishor Biyani हमेशा एक्सपेरिमेंट्स में बहुत ज्यादा यकीन रखा करते थे और वो जगह-जगह मुंबई में घूम के देखते थे कि क्या-क्या नया-नया चीजें बन रहा है। तो उसी दिनों उन्होंने देखा कि फैंसी इंपोर्टेड फाइबर एक दुकान पे, वो फाइबर उन्हें भारत में कभी नहीं दिखाई दिया था क्योंकि वो इंपोर्टेड था और उस समय भारत में सिर्फ दो ही मैन्युफैक्चर थे इसके, एंका सेंचुरी और रिलायंस। ये दो ही कंपनियां इस तरह के फाइबर्स बनाया कर रही थी जो कि ट्राउजर्स और शर्ट्स बनाने में यूज किया जाता था। इनको लगा कि ये Future का ट्रेंड हो सकता है और Kishor Biyani जी सोचते हैं कि मैं अपना खुद का अब मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाऊंगा। और इसके बाद उन्होंने सुशील सेन, जो कि नेशनल टेक्सटाइल मिल के चेयरमैन भी थे, उनके रिटायरमेंट के बाद उनको अपने साथ जोड़ा और उन्होंने अपना एक नया प्लांट लगाना शुरू किया। और ये प्लांट था तारापुर में और कंपनी का नाम इन्होंने रखा ध्रुव सिंथेटिक। ये साल था 1986 और यहाँ पे इन्होंने चार मशीनों के साथ अपनी मैन्युफैक्चरिंग करनी चालू कर दी थी। ये चार मशीनें धीरे-धीरे बारह मशीनों तक पहुंच गई। और इसके बाद क्या होता है कि भारत में हर जगह स्ट्राइक्स हो जाती हैं पूरे मुंबई के अंदर। हमने दोस्तों एक वीडियो में बात किया था टेक्सटाइल वॉर के पार्ट थ्री में हमने बात किया था कि किस तरह से भारत में पूरी इतनी बड़ी स्ट्राइक हुई थी, उसमें इनका भी Business अफेक्ट हुआ और जो डिस्प्यूट्स थे यूनियन के साथ वो काफी बढ़ गए। इन्होंने बहुत कोशिश किया कि किसी तरह वो डिस्प्यूट सॉल्व हो जाए, लेकिन अंत में वो मिल इनको बंद करनी पड़ी। इसी बीच Kishor Biyani को पता चलता है कि पेरिस के अंदर टेक्सटाइल एक्सपो लग रहा है जो कि हर चार साल बाद लगता है। और किशोर सोचते थे कि जब मुझे एक्सपोजर मिलेगा, मैं नई नई चीजों को दुनिया में देखूंगा, वही चीजें मैं भारत में ला सकता हूं। तो ये पेरिस जाते हैं और वो चार दिन का वो एक्सपो देखते हैं। लौटते समय Kishor Biyani ji Mark and Spencer के शॉप पे जाते हैं और उनका वो मॉल देखते हैं। तब उन्हें रियलाइज होता है कि India में किस तरह का मॉल्स का स्ट्रक्चर होता है। दोस्तों लोग कहते हैं कि जब उनका pantaloon का इन्होंने पहला स्टोर खोला तो वो बिल्कुल एकदम मार्क एंड स्पेंसर जैसा ही था। तो Kishor Biyani विदेशों से सीख के वो चीजें भारत में लेके आ रहे थे। इसके बाद Kishor Biyani और एक्सपेरिमेंट करते हैं और वो डेनिम का फ्रेंचाइजी लेते हैं। और उस समय डेनिम का शर्ट और जींस भारत में खाली अरविंद मिल्स बनाया कर रही थी। तो फ्रेंचाइजी लेने के बाद ये अलग-अलग सेलर्स को उस फ्रेंचाइजी के थ्रू सामान देते जाते हैं। और डेनिम ही ऐसा ब्रांड था जिसने भारत में लोगों को रेडीमेड कपड़े पहनने की आदत डलवाई। इसके पहले जो अनस्टिच क्लोथ थे उसका पूरा रिक्वायरमेंट था भारत में, अब लोग रेडीमेड की तरफ जाने लगे थे। Kishor Biyani इसको बहुत ही बारीकी से देख रहे थे क्योंकि वो उनके अब कई साल हो गए थे इस Business में। तो उन्होंने मेंस वियर फैशन नाम की एक कंपनी शुरुआत करी 1987 में। इसके बाद इसका नाम बदल के इन्होंने पैंटालून्स कर दिया क्योंकि pantaloon थोड़ा एक ट्रेंडी नाम था। सात लाख रुपए में इस ब्रांड की इन्होंने शुरुआत करी थी और हर दिन कंपनी 200 से ज्यादा ट्राउजर बेचना शुरू कर दी थी।
कंपनी ने पहले साल में करीब 32 लाख रुपए अपने रेवेन्यू जनरेट किया, लेकिन कंपनी को 8 लाख रुपए का नुकसान हो गया था। इस नुकसान के पीछे की अगर हम वजह देखें तो कंपनी यहाँ पे अपने मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग पे बहुत ज्यादा पैसा खर्च कर रही थी। करीब 16 लाख रुपए इनका मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग पे गया था। उस समय India में मार्केटिंग का उतना ट्रेंड नहीं था, लेकिन Kishor Biyani उस चीज को यूज कर रहे थे क्योंकि उन्हें पता था कि हमें एक बड़ा ब्रांड बिल्ड करना है। वो Future में सोच रहे थे उसी समय से। और इसके बाद उन्होंने अपना सबसे पहला pantaloon का फ्रेंचाइजी 1991 में गोवा में खोला और इसके बाद इनकी फ्रेंचाइजी की उसी साल लाइन लग गई। कंपनी ने यहाँ पे कोचिन, एर्नाकुलम, कोलाबा, अहमदाबाद और चेन्नई, ये सारी जगह अपनी फ्रेंचाइजी एक ही साल में 1991 में खोल दिया। अब दोस्तों यहाँ पे इतनी सारी फ्रेंचाइजीज तो खुलती जा रही थी, लेकिन अब कंपनी को प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई थी क्योंकि कंपनी के पास इतने ज्यादा फंड नहीं थे कि अपना डिस्ट्रीब्यूटरशिप पूरा देश में वो मेंटेन कर सके। और 1991 के एंड तक कंपनी के पास यहाँ टोटल 22 फ्रेंचाइजी हो गई थी। Kishor Biyani ने पहले ही डेनिम की फ्रेंचाइजी ले रखी थी। डेनिम की फ्रेंचाइजी से इनको बहुत बड़ा एक रेवेन्यू आ रहा था। तो यहाँ पे इन्होंने देखा कि India में जींस की रिक्वायरमेंट ज्यादा है, तो इन्होंने अपना खुद का ब्रांड लॉन्च किया बेयर नेसेसिटीज, और वो तुरंत India में वायरल हो गया और वो ब्रांड बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गया रातों रात। इसके बाद इन्होंने पैंटालून्स का नाम बदल के pantaloon शॉपी कर दिया, जहां पे अब वो मेंस वियर की सारी चीजें अवेलेबल करा देते थे। शर्ट, पैंट, टाई या जितनी एक मेन की रिक्वायरमेंट होती है वो सारा कुछ अपैरल में वहां पे अवेलेबल था। और उसको ये कह रहे थे कि, कि फैशन हाउस है पूरे India का पैंटालून्स। लेकिन इनकी प्रॉब्लम बड़ी होती जा रही थी क्योंकि इनकी फ्रेंचाइजीज बढ़ रही थी। अब इनको डिस्ट्रीब्यूटरशिप पूरे देश में देना था, अपने सामान जगह जगह पहुंचाने थे, जिसके लिए इनको बड़े फंड चाहिए थे। और जहां ये लोन लेने जा रहे थे वहां पे लोग इनको कह रहे थे कि India में टेक्सटाइल का कोई Future नहीं है, क्योंकि मुंबई ने पहले ही बहुत बड़ा एक स्ट्राइक देख लिया था, जिस वजह से मुंबई के करीब 300 से ज्यादा मिल्स बंद हो चुकी थी। तो किसी को नहीं लग रहा था कि कोई बड़ा Future है, तो बड़ा लोन इनको नहीं मिल सकता था। 1992 के साल में इसके बाद Kishor Biyani ने एक और धमाका किया और इन्होंने अपना आईपीओ रिलीज कर दिया और कंपनी ने यहां पे 2 करोड़ 25 लाख रुपए इस आईपीओ में उठाए मार्केट से। Kishor Biyani शुरुआत से ही मिडिल क्लास को टारगेट करना चाहते थे। वो चाहते थे कि जो अपर क्लास के लोग हैं वो जिस तरह के कपड़े पहनते हैं उसी तरह के कपड़े मिडिल क्लास भी अफोर्ड कर सके। तो यही इनका सबसे बड़ा टारगेट ऑडियंस था। उस समय भारत में एक और नया ट्रेंड आया कि जो विदेशी नामों के कपड़े थे वो भारत में लोग अब ज्यादा पसंद करने लगे थे। लोगों को विदेशी नाम पे बड़ा ट्रस्ट होने लगा था। Kishor Biyani ने यहां भी एक मार्केट में नया अप्रोच लगाया। उन्होंने एक नया ब्रांड नेम रजिस्टर किया, जॉन मिलर। जॉन मिलर का में उन्होंने शर्ट बनाना चालू किया। अब जॉन मिलर भी पूरे India में तुरंत पॉपुलर हो गया, वायरल हो गए थे ये दोनों ब्रांड। इनका बेयर नेसेसिटी भी वायरल हो रहा था, पैंटालून्स भी वायरल हो रहा था और यहाँ पे इनके जॉन मिलर ब्रांड, तीनों ब्रांड बड़े पॉपुलर हो गए थे भारत में। लेकिन इतनी बड़ी बड़ी सक्सेस के बीच में Kishor Biyani ने लोगों का मूड समझना बंद नहीं किया था। वो लोगों को क्लोजली भारत में ऑब्जर्व करते थे। उन्होंने देखा कि लोग जब शर्ट और पैंट भारत में खरीदते हैं वो उसे तब तक पहनते हैं जब तक उसके बटन न टूट जाए या वो फट ना जाए या उसके कलर फेड ना हो जाए। तो यहाँ पे उन्होंने देखा कि लोग कलर फेड होने के बाद भी बर्तनों के साथ एक्सचेंज कर लेते हैं, मतलब बर्तन लेके कपड़े अपने दे दिया करते हैं। ये बड़ा फैसिनेटिंग लगा Kishor Biyani को, तो उन्होंने एक नया ऑफर पैंटालून्स में लॉन्च किया कि आप अपने पहने हुए जीन्स आप लेके आइए और यहाँ पे आप नए जीन्स ले जाइए, आपको कुछ एक्सचेंज ऑफर मिल जाएगा। तो अब यहाँ 25% के एक्सचेंज ऑफर के लिए लोग आते थे और वो 200 से ज्यादा, 300 से ज्यादा खर्च करते थे। यहाँ पे कंपनी अब अच्छा एक प्रॉफिट जनरेट कर रही थी और लोगों को भी बहुत ही सेटिस्फाइंग हो रहा था। Kishor Biyani के पास अब बहुत सारे फ्रेंचाइजी के रिक्वायरमेंट आने लगे थे पूरे भारत में पैंटालून्स के। छोटे-छोटे जो शॉप ओनर्स थे कपड़ों के, वो pantaloon की फ्रेंचाइजी खोलना चाहते थे, लेकिन Kishor Biyani के साथ सामने ये प्रॉब्लम थी कि किसको फ्रेंचाइजी दे और किसको ना दे, कौन सही पर्सन होगा जो पैंटालून्स को आगे लेके जाए। इसके लिए इन्होंने एक बहुत बढ़िया तरीका निकाला। ये जो भी फ्रेंचाइजी के लिए इनके पास अप्लाई करता था, ये उसके पास सुबह-सुबह जाया करते थे जब वो अपनी शॉप खोल के पूजा करने जाता था। अब ये वहां जाके एक कपड़ा मांगते थे, जब वो पर्सन पूजा कर रहा होता था तो अब ये उस जगह पे चेक करते थे कि वो शॉप ओनर इनको आके वो कपड़ा दिखाएगा या पहले वो पूजा करेगा, क्योंकि कस्टमर सबसे पहले इनके लिए इंपॉर्टेंट था। तो जो पर्सन कस्टमर को पहले सर्व करेगा भगवान की पूजा से भी पहले, वो इनके लिए सबसे सही पर्सन होगा फ्रेंचाइजी के लिए। और इस तरह से Kishor Biyani खुद जाके चेक करके फ्रेंचाइजी दिया करते थे। उनके लिए जो कस्टमर होता था वो भगवान के बराबर होता था। Kishor Biyani समय समय पे मार्केटिंग के तरीके लगाना छोड़ते नहीं थे। 1996 का वर्ल्ड कप था, Kishor Biyani ने पहले ही अनाउंस कर दिया था कि जो सबसे ज्यादा रन बनाएगा इस वर्ल्ड कप में उसे वो एक नई कार देंगे। और सचिन तेंदुलकर हाईएस्ट स्कोरर रहते हैं और उन्हें एक नई कार देती है pantaloon. इसके बाद pantaloon और मार्केटिंग करती जाती है और अब उन्होंने सेलिब्रिटीज को भी हायर करना चालू किया अपने ब्रांड एंडोर्समेंट के लिए। यहाँ पे बिपाशा बासु और जॉन अब्राहम, ऐश्वर्या राय, मिलिंद सोमन, इन जैसे लोगों के साथ यहाँ पे pantaloon अपनी पूरी ब्रांडिंग करने लगा था मार्केट में। और कंपनी ने धीरे-धीरे करीब 72 से ज्यादा फ्रेंचाइजी पूरे India में खोल दिया था। कंपनी के सामने अब लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी कि साल 1994 में उन्होंने 10 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था। कंपनी का ऐसा टारगेट था कि साल 1999 तक वो 100 करोड़ के रेवेन्यू तक पहुंचेंगे, लेकिन 1997 तक कंपनी सिर्फ 15% ही ग्रो कर पाई थी। पैंटालून्स की मैसिव सक्सेस के बाद Kishor Biyani को अब रियलाइज हुआ कि India में बाइंग कैपेसिटी लोगों की बढ़ती जा रही है और लोग नए-नए प्रोडक्ट्स खरीदना चाहते हैं। लेकिन उन्होंने ये भी रियलाइज किया कि पैंटालून्स के थ्रू वो India का जो टोटल कंजम्पशन है उसमें से अपैरल सिर्फ 8% होता है, तो बाकी का कंजम्पशन जो है वो ये कैटर नहीं कर पा रहे हैं। तो अब इनको कुछ ऐसा करना था जिसकी वजह से वो India में जो बाकी सारी चीजों के कंजम्पशन हुआ करते हैं वो सब कुछ ये बेच सके। Kishor Biyani इस सवाल का जवाब कई बार ढूंढते रहे और एक बार उनको इसका जवाब चेन्नई में जाके मिला। सितंबर 2020 में Kishor Biyani Chennai जाते हैं और वहां पे रंगनाथन स्ट्रीट के सामने चेन्नई में उनको एक स्टोर दिखाई देता है जिसका नाम रहता है सरवन स्टोर। अब इस स्टोर में क्या होता है कि एक ही दुकान पे बहुत सारी चीज लोग बेच रहे होते हैं।
एक वो फैमिली रन Business रहता है, वहां पे Kishor Biyani ने देखा कि वहां पे टॉयज भी मिल रहे हैं, कपड़े भी मिल रहे हैं, घर के बर्तन भी मिल रहे हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम भी मिल रहे हैं, लेकिन वो शॉप छोटी थी। लेकिन Kishor Biyani को यह समझ में आ गया था कि उनका Business मॉडल अब कैसा होने वाला है। उन्होंने अपनी पूरी टीम को बुलाया और अब उन्होंने Big Bazaar के मॉडल पे काम करना चालू कर दिया था। Big Bazaar का सबसे पहला स्टोर खोलने से पहले Kishor Biyani ने पांच चीजें अपनी टीम को बता दिया था। सबसे पहला चीज कि जो उनका स्टोर होना चाहिए उसकी लोकेशन सिटी के अंदर होना चाहिए और जहां पे डेंसली पॉपुलेटेड एरिया हो, जहां पे ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी हो, क्योंकि लोगों के पास भारत में ज्यादातर कार नहीं हुआ करती है, तो लोग इजिली ट्रांसपोर्टेशन से आके इनके बाजार में आया जा सके। दूसरा चीज उन्होंने कहा अपनी टीम को कि उनके पास मल्टीपल फ्लोर्स होने चाहिए, जिससे कि लोगों के पास स्पेशियस स्पेस हो उस फ्लोर के अंदर चलने का, घूमने का, देखने का, एक प्रॉपर जो टोटल तरीका होता है उस तरह से वो जाना चाहते थे। वहीं अगली चीज इन्होंने अपनी टीम से बोला कि हमारे पास वो हर एक चीजें होना चाहिए जो एक बच्चे से लेके एक किसी बूढ़े इंसान तक के लिए हमारे पास अवेलेबल हो। वो चाहते थे कि पूरी फैमिली आके हमारे यहाँ शॉपिंग करे, मतलब एक बच्चा भी हो, फैमिली भी हो, जो बुजुर्ग लोग हैं घर के वो भी आके हमारे यहाँ पे सारी चीजें खरीदे। और इनके जो स्टोर का जो पूरा तरीका होना चाहिए वो एकदम यू शेप में होना चाहिए, क्योंकि India के बाहर का जो पैटर्न है वहां पे सीधे स्टोर्स होते हैं, एक लाइन से सारे जो कैटेगरीज होती है वो बनी होती है। लेकिन आप Big Bazaar में हमेशा देखेंगे आप एक जगह से चलेंगे आप यू शेप से घूम जाएंगे। इस यू शेप का मतलब था कि लोग बोर ना हो जाएं, अगर वो एक किनारे से चले तो वो दूसरे किनारे से घूम के वो दूसरी चीजें बाई करने लगे और अंत में कोई चीजें खत्म ना हो। तो यू शेप का यही मतलब था। अब इन चीजों के बाद इन्होंने अपना सबसे पहला स्टोर कोलकाता में खोला। ये दुर्गा पूजा के जस्ट 10 दिन पहले इन्होंने पहला स्टोर खोला था और इसके बाद इन्होंने अगला स्टोर यहाँ पे हैदराबाद और उसके बाद कोरमंगला बेंगलोर में खोल दिया। स्टोर खोलने के तुरंत बाद Kishor Biyani ने अपनी पहली गलती कर दी थी। इन्होंने एक चीज रियलाइज किया कि India में ज्यादातर लोग व्हाइट शर्ट जरूर अपने वार्डरोब में एक रखा करते हैं, क्योंकि ऐसा Kishor Biyani भी किया करते होंगे, तो उन्होंने उसी तरह से ये चीज ऑब्जर्व कर ली और इसको देखते हुए उन्होंने अपने स्टोर के लिए 1 लाख व्हाइट शर्ट्स के ऑर्डर दे दिए ताकि वो काफी सस्ते में बन जाए। अब यहाँ पे एक शर्ट बनवाने की कॉस्ट उनको 105 रुपए आ रही थी, तो इन्होंने एक सौ उनचास रुपए में हर एक शर्ट बेचना चालू कर दिया। लेकिन जब वो शॉप में आया सारे शर्ट्स तो लोग वो शर्ट खरीद ही नहीं रहे थे। इसके पीछे जब उन्होंने लोगों का माइंडसेट समझा तो जो व्हाइट शर्ट होते हैं वो India में लोग कम पहनते हैं, क्योंकि व्हाइट शर्ट जल्दी गंदे हो जाया करते हैं और जिसे व्हाइट शर्ट पहनना होगा वो 149 में नहीं लेके वो 600, 700 या 1000 रुपीज में भी ले सकता है। Kishor Biyani को अपनी गलती समझ में आ गई थी और अब इन्होंने सोचा कि हम इस गलती को एक अपॉर्चुनिटी में बदलते हैं और उन्होंने उनचास रुपए में वो शर्ट बेचना चालू कर दिया और ये शर्ट जो व्हाइट थी ये उनका हीरो प्रोडक्ट बन गया, क्योंकि लोग उनचास रुपए की अब शर्ट खरीदने आते थे व्हाइट की और बहुत सारी ख-, चीजें खरीद के लेके जाते थे। Kishor Biyani को India का माइंडसेट समझ में आने लगा था कि लोग सस्ती चीजों की तरफ ज्यादा जाते हैं।
अगला जो बड़ा चैलेंज Kishor Biyani के सामने था कि India में अब अगर उनको मल्टीपल स्टोर्स खोलने हैं तो हर सिटी और हर स्टेट में लोगों का तरीका अलग होता है। अगर वो गुजरात में जाते हैं तो गुजरात में जो लोग अपने घर के आटा, दाल, चावल, गेहूं खरीदते हैं वो पूरे साल का एक साथ खरीदते हैं और उसके लिए भी उन वुमेन्स को यहाँ पे डिस्काउंट चाहिए होता है। तो गुजराती जो लोग होते हैं वो एक एग्जाम्पल में कहा जाता है कि वो एक रुपए में चार अठन्नी होते हैं, तो वो पांचवा अठन्नी भी खोजने की कोशिश करते हैं। ऐसा गुजरातियों के लिए काफी कहा जाता है क्योंकि वो काफी ज्यादा प्राइस कॉन्शियस होते हैं, वो एक एक रुपए अपना बचा के चलना चाहते हैं। वहीं इन्होंने दूसरी चीज ऑब्जर्व करी कि जो कोलकाता और वेस्ट बंगाल के लोग हैं वो अगर एक ब्रांड के साथ जुड़ गए हैं तो वो लाइफ टाइम वो ब्रांड खरीदना पसंद करते हैं। वहीं उन्होंने पंजाब के लोगों में देखा कि वो उनकी बाइंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा होती है, वो कोई भी चीज खरीदने से पहले ज्यादा सोचते नहीं हैं, वो खरीद लेते हैं और वो हमेशा एक ब्रांड से दूसरे ब्रांड तक जाते रहते हैं। अब यहाँ पे Kishor Biyani को कुछ ऐसा करना था जिस तरह से वो पूरे हर एक शहर में भारत के अपना सेम फ्रेंचाइजी Big Bazaar का खोल सके, जो कि वहां के रहने वाले लोगों के लिए बिल्कुल रेलिवेंट हो एकदम। तो अब यहाँ Kishor Biyani ने जितनी भी इनको चीजें सोर्स करनी थी, मतलब अपैरल खरीदना था और जितने सारे आइटम्स अपने स्टोर में रखने थे, तो अपैरल का तो सबसे पहला इनको खुद का एक्सपीरियंस था, तो वो ये खुद ही इनकी टीम कर रही थी। और बाकी जो चीजें थी उसके लिए इन्होंने आठ टीम अलग-अलग बनाई, जो कि जिस भी लोकेशन पे अगर पंजाब में सामान खरीदना है तो वहां के लोकल एरिया में जो बेस्ट सेलर है उससे जाके सामान खरीदना है। तो वो आठ टीम मिलके प्लास्टिक के सामान, utensils, luggage, home furnishing, furnitures, ये सारी चीजें जाके सोर्स करके लोकल एरिया से लेके आया करती थी। वहीं जो चार और आखिरी चीजें थी वो ये लोकल वेंडर से लिया करते थे, जैसे कि जो ऑप्टिकल के सामान हो गए, दवाइयां हो गई, बुक हो गई, क्रॉकरी आइटम्स हो गए, ये सब चीजें ये लोकल वेंडर से लिया करते थे। और जो वेजिटेबल और फ्रूट्स हुआ करते थे ये इन्हें सबसे ज्यादा सस्ते में चाहिए था, तो ये उस एरिया के सबसे बड़े होलसेलर से खरीदा करते थे। तो कुछ इस तरह का इन्होंने एक डिजाइन बनाया ताकि हर सामान उसी स्टेट के उसी सिटी से खरीदा जाए, ताकि लोग उससे इजीली कनेक्ट कर सकें। और इसके बाद जो इन्होंने अपना टैगलाइन बनाया वो ये था कि इससे सस्ता और अच्छा कुछ नहीं, क्योंकि उन्होंने देखा कि India में लाखों वेरिएशंस हैं, लोग अलग-अलग तरह की चीजें पसंद करते हैं, लेकिन हर इंडियन को सस्ती चीजें जरूर चाहिए, इसलिए इन्होंने अपना टैगलाइन ही सस्ता रख दिया। अब यहाँ पे जो आइटम की सोर्सिंग थी, इस वजह से इन्होंने लोकल टेस्ट को बरकरार रखा, लोकल कम्युनिटीज को अपने साथ जोड़ा रखा, क्योंकि अगर लोकल कम्युनिटीज को अपने साथ नहीं जोड़ेंगे तो वो लोग इनके खिलाफ रिवोल्ट कर देते, क्योंकि उनका बिजनेस चला जाता। Kishor Biyani बहुत ही ज्यादा बिजनेस में मजे हुए इंसान थे, तो उन्हें पता था कि कैसे सबको साथ में लेकर चलना है। यहाँ पे Kishor Biyani ने माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स बनाने चालू किए कि मतलब कोई भी इंसान अगर इनको पांच रुपए में अगर लाइटर बेच रहा है गैस जलाने वाला, तो ये उसको बुलाया करते थे, उससे सामान खरीदा करते थे। अब इससे क्या हुआ कि आसपास के लोग इनसे कनेक्ट होने लगे।
Kishor Biyani बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स किया करते थे। तो एक बार इन्होंने मुंबई में एक नया एडवर्टीजमेंट किया कि सौ रुपए की नोट इन्होंने छपवाई, एग्जैक्टली जैसा सौ की नोट होती है, तो वो आगे से सेम सौ की नोट जैसी थी, पीछे जो उसके लिखा हुआ था कि अगर आपको सौ रुपए बचाने हैं तो आप Big Bazaar के स्टोर पे आइए, और वहां पे Big Bazaar का एड्रेस लिखा होता था। तो ये बड़ी जल्दी पॉपुलर हो गया पूरे मुंबई में। हालांकि इसके लिए उन्होंने पुलिस का भी उनको सामना करना पड़ा था, लेकिन कुछ ऐसे ही वो कई तरीके के एक्सपेरिमेंट्स किया करते थे जिससे कि लोग उनसे बहुत जल्दी कनेक्ट हो जाया करते थे। यहाँ पे Kishor Biyani जो अपना एडवर्टीजमेंट निकालते थे वो हमेशा लोकल लैंग्वेज में निकालते थे। जैसे कि अगर पंजाब में इनका एडवर्टीजमेंट है तो ये पंजाबी भाषा में करते थे, अगर ये तमिलनाडु साइड जाते थे तो वहां का ये पर्सनल एडवर्टीजमेंट बनाते थे, उस लैंग्वेज में बनाते थे ताकि लोगों से इजीली कनेक्ट हो सकें। Big Bazaar के स्टोर के अंदर जो Kishor Biyani की Marketing स्ट्रेटेजी थी वो बेहद शानदार थी और उन्होंने बहुत सारे ऐसे तरीके लगाए थे जिससे कस्टमर ज्यादा शॉपिंग करके जाए। तो बिल्डिंग में जब भी लोग घुसते थे उस समय वहां पे बड़े-बड़े बैनर्स और पैम्फलेट्स लगे होते थे जो रेड कलर के होते थे और उन सब पे सेल लिखा होता था। रेड कलर का बैनर का मतलब होता है कि इंसान की नजर उस पर बहुत तेज जाती है। आप आज भी बहुत सारे मॉल्स में ये कल्चर देखेंगे। एंट्री के अंदर होते ही वहां पे बड़े-बड़े कार्ट्स रखे होते थे जिसमें आप जब भी शॉपिंग कर रहे हैं तो आप बहुत सारे सामान उसमें लेके जा सकते हैं। कार्ट का साइज बड़ा होता था इसलिए कि जब आप शॉपिंग करें तो भी आपको लगे कि अभी तो कार्ट फुल ही नहीं हुआ है तो मैं और ज्यादा शॉपिंग करूं। उसके साथ अगर हम अगले तरीके की बात करें तो जब भी कोई एंटर करता था तो हाई प्रॉफिट वाले आइटम सामने रखे होते थे। इसका मतलब यह था कि स्टार्टिंग में जब कोई कुछ खरीदता है तो आदमी लॉजिकली सोचता है कि मार्केट में इसका क्या रेट होगा, मॉल में क्या रेट है। जब उनको दो तीन चीजें मार्केट से सस्ती दिख जाती थी तो वहां पे इंसान लॉजिक लगाना बंद कर देता है और इसी साइकोलॉजी का यूज करते थे कि आपको जो प्रॉफिट वाला आइटम है वो सामने होता था और अंदर स्टोर में जो कंपनी के प्रॉफिट का चीजें हैं वो चीजें रखी जाती थी। अगली चीज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूरे Big Bazaar के मॉल्स के अंदर ये कोई भी घड़ी नहीं रखते थे, एक भी वॉल क्लॉक नहीं हुआ करती थी, जिसका मतलब ये था कि लोगों को समय का अंदाजा ना लगे और स्लो म्यूजिक रखा जाता था और जगह-जगह पे मिरर्स हुआ करते थे कि लोग रुके और मिरर्स में देखें ताकि लोगों का जो चलने का स्पीड है वो बेहद स्लो हो जाए और साइड साइड में जितने सामान लगे हैं तो आदमी एक एक सामान उठा के अपने कार्ट में डालता जाएगा। आज के डेट में हर मॉल ये तरीका यूज करता है जिसे कि Big Bazaar ने शुरू किया था। साथ में ये लोग अलग तरीके के सेंट डालते हैं अपने स्टोर के अंदर, जिसे कि ऑल्फैक्टर मार्केटिंग भी कहते हैं, जिस वजह से आदमी को थोड़ा प्लीजेंट लगे वो एनवायरनमेंट और आदमी वहां ज्यादा देर रुकना चाहे। जब इंसान रुकेगा वहां पे तो ज्यादा खरीदारी करेगा ही। और वहीं अगर हम अगली बात करें कि जो बच्चों के प्रोडक्ट हुआ करते थे वो हमेशा एकदम नीचे होते थे क्योंकि बच्चों की हाइट छोटी होती है, तो बच्चों के आइज के लेवल पे उनके आइटम्स रहा करते थे, जैसे बच्चों के टॉयज हो गए, खिलौने हो गए, ये सारी चीजें। और जितने भी आपके घर की सबसे ज्यादा जरूरी चीजें हैं वो आइटम्स एकदम स्टोर में लास्ट में हुआ करते थे क्योंकि आप उसको लेने तो जाएंगे ही, तो उस बीच में आप कई सारी चीजों को रास्ते में खरीद लेंगे। अगली जो तरीका था ये पॉइंट ऑफ सेल एक और होता है। जब आप कैश काउंटर पे बिलिंग करा रहे होते हैं, वहां पे लंबी एक लाइन लगी होती है, तो वहां पे छोटे-छोटे आइटम्स होते हैं, जैसे कि आपके रुमाल हो गए या आपके सॉक्स हो गए, इस तरह की जो 10 20 40 रुपए की चीजें, तो लोग सोचते हैं कि ये भी घर में कम हुआ है, ये भी ले लो। अब इस वजह से लोग बहुत ज्यादा खरीदारी छोटी-छोटी अंत में भी कर लिया करते थे।
अगला तरीका जो Big Bazaar ने सबसे पहले भारत में यूज करना शुरू किया तो वो ये था कि buy one get 50% off on the next you buy. यहाँ पे ये था कि आपने अगर दूसरा सामान खरीदा तो उस पर आपको 50% का ऑफ मिलेगा, इस वजह से लोग एक सामान खरीदा करते थे। और यहाँ पे बाई वन गेट वन का भी ऑफर था, जिस वजह से लोग और ज्यादा चीजें खरीदते थे। यहाँ पे इन्होंने 99 इफेक्ट भी यूज किया कि मतलब जो प्राइस जो होता है वो लास्ट में 99 पे खत्म होता है, जैसे 499, 199, 799। इस वजह से लोगों को ये लगता है कि हमने एक रुपया बचा लिया, ये माइंडसेट लोगों का होता है। और इस पे हमने एक शॉर्ट वीडियो भी बना रखा है, आप वो भी वीडियो जाके देख सकते हैं। और इसके बाद Big Bazaar यहाँ पे अपने स्टोर के अंदर कुछ कुछ देर पे अनाउंसमेंट करता था कि जैसे कि दोपहर में 2 बजे से 3 बजे तक आपको जो दाल है उस, वो 10 रुपए में मिलेगी। तो लोग जाते थे, बहुत सारे लोग दाल खरीदने लगते थे वहां पे, और उसके आसपास बहुत सारी आइटम्स हुआ करती थी, जिस वजह से लोग ज्यादा ख-, चीजें खरीद लेते थे। और इसके साथ ही इन्होंने कस्टमर रिवॉर्ड का सिस्टम रखा था, ताकि अगर आप जितनी शॉपिंग करते हैं आपको कुछ रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है, और हर बार जब आप खरीदारी करते हैं कुछ कुछ रिवॉर्ड पॉइंट मिलते जाते हैं। तो इस वजह से लोगों को लगता था कि थोड़े रिवॉर्ड पॉइंट जुड़ जाएंगे तो और ज्यादा हम यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। और इस पे जिसने मान लीजिए कुछ 8,000 10,000 की जिसने शॉपिंग किया तो ये बड़ा लगेज बैग उसे फ्री देते थे गिफ्ट, जिस वजह से लोग ज्यादा चीजें खरीदते थे। ये मार्केटिंग टेक्निक्स Big Bazaar ने भारत में लेके आया था। समय के साथ Kishor Biyani बदलना जरूर जानते थे, तो उन्होंने देखा कि India में डेस्टिनेशन शॉपिंग का भी तरीका बढ़ता जा रहा है। इसका मतलब ये था कि इंसान आएगा, शॉपिंग करेगा, उसको उसमें एंटरटेनमेंट भी चाहिए, उसको कुछ खाने का भी चाहिए, ये अलग-अलग चीजें उनको दिखने लगी थी। तो Kishor Biyani ने यहाँ पे फूड कोर्ट का भी सिस्टम अपने आउटलेट में बनाया। अब वो ये था कि मतलब लोग अगर आते हैं इनके फूड कोर्ट में तो खाना भी कुछ खाएं, मतलब छोटे-छोटे आप फास्ट फूड के आइटम्स देखते होंगे कि Big Bazaar में जरूर आपको दिखा करते होंगे। तो वो यही कॉन्सेप्ट था कि लोग अगर थक गए हैं तो वो बैठ के कुछ देर कुछ फास्ट फूड खा ले और उसके बाद वो शॉपिंग करे। अब यहाँ पे जो फास्ट फूड का आउटलेट था उसमें मार्जिन तो कम होता था, लेकिन उस वजह से लोग रेस्ट करते थे और वो दोबारा और ज्यादा शॉपिंग किया करते थे। ये सब चीज Kishor Biyani समझ रहे थे। और अब इसके बाद इन्होंने डेस्टिनेशन शॉपिंग जब भारत में शुरू किया तो अब यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे मॉल्स और कॉफी शॉप्स और रेस्टोरेंट्स इन सबको एक साथ जोड़ना चालू कर दिया था। इन्होंने अपना सबसे पहला डेस्टिनेशन मॉल बैंगलोर में खोला जो कि 1,20,000 स्क्वायर फीट का एरिया था और इसके अंदर इनका अपैरल का भी मार्केट था, फूड वेयर का भी मार्केट था, एसेसरीज थी, होम फर्निशिंग थे, म्यूजिक सिस्टम भी था, पब भी थे, डिस्को भी थे। अब यहां पे एक कस्टमर को सब कुछ एक्सपीरियंस मिलने लगा था। पहला डेस्टिनेशन मॉल लॉन्च हुआ बैंगलोर में और ये इनका मैसिव सक्सेस था। Kishor Biyani कोई एक चीज में सक्सेसफुल होते थे वो तुरंत वो चीज दोबारा दूसरे जगह इंप्लीमेंट करते थे। तो इन्होंने हैदराबाद में नवंबर में ही 2004 में अपना डेस्टिनेशन मॉल का कॉन्सेप्ट दोबारा इंप्लीमेंट किया। अब ये जो बैंगलोर वाली जो जगह थी उससे 4 गुना ज्यादा बड़ी जगह ये हैदराबाद में थी और यहाँ पे अब आप मूवी देखने भी जा सकते थे। यहाँ पे इन्होंने 5 स्क्रीन का पीवीआर सिनेमाज भी अपने इसमें इंक्लूड किया था ताकि आए लोग कपड़े भी खरीदें, अपने घर के सामान भी खरीदें, कुछ कॉफी शॉप में भी जाके बैठे, उसके बाद मूवी भी देखें, तो मतलब कस्टमर को एक वाइड एक्सपीरियंस मिले।
इंटरटेनमेंट भी हो और शॉपिंग भी हो। और हैदराबाद इनका आज तक का सबसे ज्यादा टर्नओवर वाली जगह भी है, इनका 200 करोड़ से ज्यादा का टर्नओवर वहां से हुआ करता है। इन्होंने वडोदरा में इसके बाद यही कॉन्सेप्ट अप्लाई किया, पुणे में अप्लाई किया, कोलकाता में अप्लाई किया, और ये उन्हीं जगहों पे किया करते थे जहां पे ऑफिस गोइंग लोग हों या यंग कपल्स हों या स्टूडेंट्स हों जो जिनकी बाइंग कैपेसिटी ज्यादा हो। Kishor Biyani अब कई और चीजें कर रहे थे, ये यहाँ पे फाइनेंसिंग भी करने लगे थे कि कोई अगर इनके स्टोर में आता है उसके पास पैसे नहीं है तो वहां पे वो इंटरेस्ट बेसिस पे भी वो चीजें खरीद सकता है, क्रेडिट बेसिस पे भी चीजें खरीद सकता है। और इसके बाद इन्होंने ये भी रियलाइज किया कि भारत में अब लोग होम रिनोवेशन भी ज्यादा कराते जा रहे हैं, लोग नए नए घर खरीदते जा रहे हैं, तो होम फर्निशिंग का भी इन्होंने अलग सिस्टम बना दिया, फर्नीचर्स का भी इन्होंने अलग सिस्टम बना दिया। Kishor Biyani अब India में एक्सपेंड कर रहे थे बहुत अलग तरीके से। और अब Kishor Biyani के पास यहाँ पे 10 से ज्यादा सेगमेंट हो गए थे जिसे अलग-अलग तरीके से मैनेज कर रहे थे। हालांकि India में रियल एस्टेट के प्राइस धीरे-धीरे अब बढ़ते जा रहे थे। Kishor Biyani जब इस मार्केट में आए थे तो उस समय रियल एस्टेट इतना ज्यादा महंगा नहीं था, मतलब जहां पे भी ये अपना मॉल खोला करते थे वो एरिया को रेंट किया करते थे और रेंटिंग इनको सस्ती पड़ती थी। लेकिन धीरे-धीरे प्रॉपर्टीज के रेट बढ़ते जा रहे थे तो रेंटिंग सिस्टम अब इनका महंगा हो रहा था, तो इन्होंने अब वो एरिया खरीदना चालू कर दिया और यहां पे अब इन्होंने अपना Future group बनाया साल 2006 में। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो साल 2007 तक Big Bazaar ने अपना 50वां स्टोर कानपुर में खोल दिया था और 2008 तक इनके 100 से ज्यादा स्टोर्स हो गए थे India में। Big Bazaar India में बहुत तेजी से ग्रो करता जा रहा था और ये दुनिया का एक इकलौता ब्रांड था रिटेल का जो सबसे तेजी से ग्रो करता जा रहा था। लेकिन इनके आगे की जर्नी ऐसी थी जिस वजह से इनको pantaloon बेचना पड़ा। उसके बाद एक ये भी समय 2022 में आज आ गया है कि इनको अपना Big Bazaar भी बेचना पड़ा। तो क्यों फेल हो गया Big Bazaar, इसके बारे में हम पार्ट 3 में बात करेंगे। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी है, जेन्युइनली इंफॉर्मेटिव लगी है, तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको पार्ट 3 जरूर मिल जाए। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर से कल अगले वीडियो में।